जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग corel draw में एक फ्लावर बनाना सीखेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले एक शैप से यहाँ से ले लेना है ऐसा। उसके बाद इसको अप्लाई बटन पे क्लिक करना है और दोस्तों प्लस बटन न्यूमेरिक की के पास जो होता है उसको प्रेस कीजिएगा तो इसका एक डुप्लीकेट बन जाता है। उसके बाद कीबोर्ड की मदद से जो लेफ्ट का ड्रैग होता है बटन, उस पर प्रेस करके और कुछ इस तरह से आपको जो है कि ड्रैग करके सामने सामने और इतना बड़ा design आपको छोड़ देना है जैसा कि आप देख रहे हैं। उसके बाद क्या करना है, इसमें आपको ऑप्शंस यहाँ पे आपको दिखेगा एक यहाँ से मूव टूल यानी पिक टूल का, उस पर क्लिक करके और दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से इंटरसेक्ट का एक ऑप्शन दिखता है, जो बीच का पॉइंट जो है यहाँ से बचता है, तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो बीच का पॉइंट जो है आपका एक्टिव हो जाता है। और यहाँ पे लेफ्ट क्लिक से अंदर फिल होता है और उसी कलर पे राइट क्लिक करेंगे दोस्तों तो बाहर भी फिल हो जाता है। अब इसको दोनों को जो सर्कल है मेरा, इसको हम डिलीट कर देते हैं और मेरे पास ये एक अच्छा सा design यहाँ पे तैयार मिल गया। अब दोस्तों अगला काम क्या करना है कि इसमें कलर को जो है कि ट्रांसपेरेंट करते हैं। तो यहाँ से एक ऑप्शन दिखेगा आपको ट्रांसपेरेंट टूल्स का, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपका मिडिल पॉइंट दिख रहा है कॉर्नर, ये सर्कल का, वहाँ से लेकर के और कुछ इस तरह से आपको ड्रैग करना है, तो आपका design कुछ इस प्रकार का दिखने लगेगा। उसके बाद अप्लाई बटन पे क्लिक करके और एरिया को सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल डी बटन प्रेस करना है या फिर कीबोर्ड का न्यूमेरिक प्लस प्रेस कीजिएगा तो ये डुप्लीकेट हो जाता है। उसके बाद यहाँ से रोटेट का ऑप्शन आता है तो 180 डिग्री पे हम इसको घुमा देते हैं दोस्तों और ये design कुछ इस तरह का आपका बन करके दिखने लगेगा। उसके बाद दोनों एरिया को हम सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर से हम इसे ग्रुप करते हैं। तो या तो कंट्रोल जी प्रेस कीजिएगा या फिर यहाँ से आप ऑब्जेक्ट में जाइएगा, ग्रुप का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ से आप ग्रुप कर लीजिएगा। ग्रुप करने के बाद दोस्तों ये ऑब्जेक्ट आपका सिंगल एक पीस हो गया। अब इसमें जो अगला काम आपको करना है, डबल क्लिक करना है इस पर और ये छोटा सा जो पॉइंट है इसको नीचे मूव करके लाना है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों आपको चले जाना है यहाँ से ऑब्जेक्ट ऑप्शन पे। यहाँ से ऑब्जेक्ट पे जाइएगा तो एक ट्रांसफॉर्मेशन का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ से जाने के बाद आपको रोटेट ऑप्शन पे जाना है। रोटेट ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा दोस्तों ये रोटेशन का बॉक्स आपको दिख जाएगा। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ से रोटेट जो है वो करना है। तो कितना डिग्री पे आप रोटेट करना चाहते हैं, तो इसको हम ट्वेंटी फाइव डिग्री पे रोटेट कर रहे हैं दोस्तों। और यहाँ से कितने भागों में रोटेट करना है, तो लगभग हम इसको एट, एट भाग ले लेते हैं, आठ भाग या सिक्स भाग, छः भाग, छः कॉपी ले लेते हैं और अप्लाई कर देते हैं। तो दोस्तों सिक्स कॉपी में कुछ इस तरह का design आपको बन करके आपको दिख जाएगा। उसके बाद इसको क्या कर लेते हैं, हम इसको अप्लाई कर लेते हैं, सॉरी सेलेक्ट कर लेते हैं।
और सेलेक्ट करने के बाद फिर से हम यहाँ ऑब्जेक्ट में जाते हैं और ग्रुप में जाकर के इसको ग्रुप ऑब्जेक्ट कर देते हैं, ये ग्रुप हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से क्लिक करके और हम इसको रोटेशन पे जाते हैं और समथिंग इसे दोस्तों 100 डिग्री पे हम रोटेट कर लेते हैं कुछ इस तरह से और ये design आपको ऐसा दिखने लगेगा। उसके बाद में यहाँ से हम फिर से रोटेट पे जाते हैं और इसको 360 कर लेते हैं अपोजिट और डबल क्लिक करके इसको हम ऐसे सीधा कर लेते हैं कुछ इस प्रकार का। अब दोस्तों ये यहाँ से अप्लाई बटन पे क्लिक करके और इसको हम मूव करके ऊपर ले जाते हैं। उसके बाद क्या करते हैं दोस्तों, कंट्रोल और डी बटन प्रेस करेंगे तो इसका एक डुप्लीकेट हो जाएगा। डुप्लीकेट करने के बाद दोस्तों हम इसको नीचे लाते हैं हल्का और फिर इसको हम यहाँ से मूव कर लेते हैं। तो डबल क्लिक करके ही मूव कर लेते हैं दोस्तों, यहाँ से कुछ इस प्रकार का ये रोटेशन का ऑप्शन दे देता है। हम इसको मूव कर लेते हैं, थोड़ा सा और नीचे लाते हैं और छोटा कर लेते हैं इसको थोड़ा सा। डबल क्लिक करके दोस्तों एक बार और हम मूव कर लेते हैं। छोटा करके दोस्तों हम यहाँ पे इसको शिफ्ट कर लिए और इसको लेफ्ट एंड राइट क्लिक पीला कर देते हैं या फिर आप ब्लू टाइप भी कर सकते हैं दोस्तों। अप्लाई करते हैं और कुछ इस प्रकार का। तो दोस्तों आपका design जो है कुछ इस प्रकार का दिखने लगेगा। इसको हम सही सेट कर लेते हैं और ये फूल आपका तैयार हो चुका। उसके बाद दोस्तों आप इसमें लाइन भी खींच सकते हैं, अगर आप चाहते हैं तो एक लाइन ले लेते हैं, जैसे फ्री हैंड टू ले लेते हैं या पॉलीगन। तो हम एक लाइन हम यहाँ से ड्रॉ कर लेते हैं एज लाइक फॉर दिस, इस तरह का। तो दोस्तों ये एक प्रकार का आपका जो है कि एक design फ्लावर का तैयार हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो आपको हमेशा देखने को मिलता रहेगा। तब तक के लिए दोस्तों take care, have a nice day, bye bye, thank you.